हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने channel supportingofpharmacy में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, Bpharmacy थर्ड सेमेस्टर वालों का लेक्चर स्टार्ट हो गया है, जिसमें कि हम लोगों ने माइक्रोबायोलॉजी दो यूनिट तक पूरा का पूरा कंप्लीट कर चुके हैं और इंजीनियरिंग का भी यूनिट फर्स्ट कंप्लीट हो गया है और फार्मास्यूटिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वो भी यूनिट सेकेंड यूनिट फर्स्ट खत्म हो गया है Bpharmacy थर्ड सेमेस्टर वालों का। तो आज हम लोग को स्टार्ट करना है pharmaceuticalengineering का यूनिट सेकेंड। यूनिट फर्स्ट में हम लोग को तीन चैप्टर था। तीन चैप्टर क्या था? एक था फ्लो ऑफ फ्लूइड, दूसरा है साइज रिडक्शन और तीसरा है साइज सेपरेशन। तो वो तीनों चैप्टर बहुत ही इजी लैंग्वेज में हम लोग पूरा का पूरा ख़त्म कर दिए हैं और बहुत ही अच्छी नोट्स भी दिखाते हुए आप लोग को बताए हैं। अगर आप लोगों ने उसको नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए और तुरंत उस वीडियो को जल्द से जल्द देख के इजी नोट्स बना दीजिए। उसका पीडीएफ भी बहुत जल्द आप लोगों को मैं दे दूंगा। तो यूनिट सेकंड में भी तीन चैप्टर हैं, एक है हीट ट्रांसफ़र और दूसरा है इवापोरेशन और तीसरा है डिस्टिलेशन। तो आज हम लोगों को चैप्टर वन स्टार्ट करना है। देखिए तीन चैप्टर है, इसका तीन पार्ट बनेगा। अब एक चैप्टर होता तो एक दिन में ही पूरा का पूरा यूनिट कंप्लीट करवा देता, जैसे कि pharmaceuticalengineering में unit first benzene and its derivative है, उसको एक लेक्चर में ही पूरा का पूरा ख़त्म कर दिया हूँ। लेकिन नहीं, इसमें तीन चैप्टर है, एक दिन में ही ख़त्म कर दूंगा तो दिक्कत हो जाएगा। चैप्टर वन हीट ट्रांसफ़र, इसको पूरा का पूरा आज के लेक्चर में ख़त्म कर देना है। फिर पार्ट टू में इवापोरेशन ख़त्म कर देंगे, फिर पार्ट थ्री में डिस्टिलेशन। ठीक, तो इवापोरेशन का पहले सिलेबस देखते हैं, फिर उसी के अकॉर्डिंग हम लोग चलते हैं। तो हीट ट्रांसफ़र में इसका सिलेबस सबसे पहले देखिए, इतना हम लोग को पढ़ना है। Objective and its application, heat transfer mechanism, forever law, heat transfer by conduction, convection and radiation, heat interchange and heat exchange. तो सभी लोगों को मैं सिलेबस दे चुका हूँ, सिलेबस सब लोग अपना निकाल लीजिए। सिलेबस के अकॉर्डिंग ही एक एक टॉपिक कवर किया जाएगा। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि हीट ट्रांसफ़र होता क्या है। तो चलिए हीट ट्रांसफ़र के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे कोई भी चीज़ है और यहाँ से आग टाइप का निकल रहा है, ठीक, आग निकल रहा है। अब यहाँ पे कोई प्रोडक्ट है, इसमें कोई प्रोडक्ट है, मान लीजिए घी, मान लीजिए घी रखा हुआ है। अब यहाँ पे जब आग लगेगा, यहाँ पे पाइप है लोहे का, इसमें मान लीजिए घी डाल दे रहे हैं या फिर मोमबत्ती जो होता है उसको यहाँ पे रख दे रहे हैं। अब यहाँ पे हीट पड़ेगा तो पिघलेगा और पिघल के धीरे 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 यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा फैल जाएगा। नहीं तो मान लीजिए अंदर लोहे का पाइप ये है और यहाँ पे प्लास्टिक रखा हुआ है। अब ये यहाँ पे जब हीट लगेगा, ये ए है और बी है ये, ठीक। अब यहाँ पे प्लास्टिक है, अब यहाँ पे जब हीट लगेगा तो ये पिघलते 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 यहाँ से लेके यहाँ तक आएगा, ठीक। तब ये प्रोडक्ट यहाँ से लेके यहाँ तक आया, ट्रांसफ़र हो रहा है ना, तो इसी को हम लोग कहते हैं हीट ट्रांसफ़र। हीट के द्वारा ट्रांसफ़र होता है, ये एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाते हैं, ठीक। तो इसको कैसे लिखना है आप लोग स्ट्रक्चर के बेस पे देखेंगे, जो मैं बताया हूँ यहाँ पे स्ट्रक्चर इसका बना हुआ है, इसका डिफिनीशन यहाँ पे लिखा हुआ है। ये देखिए, ये जो यूनिट है आप लोगों का heat transfer, evaporation and distillation, इस चैप्टर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन दो नंबर और सात नंबर में बनते हैं। तो लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी लोग एक एक पॉइंट को ध्यान से देखते हुए और सुनते हुए समझते हुए चलना है, क्योंकि ये चैप्टर हम लोगों का रटने वाला नहीं है, समझने वाला है दोस्तों। तो देखिए, heat is the form of energy, heat energy के फॉर्म में होता है, and when it transfer from one place to another place it is called heat transfer. जब एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ये ट्रांसफर होता है तो उसी को हम लोग कहते हैं हीट ट्रांसफर, ठीक। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रक्चर और भी बना दिया हूँ, ए से बी तक आएगा, हीट यहाँ से पड़ेगा तो यहाँ से यहाँ तक आएगा, उसी को हम कहते हैं heat transfer. It transfer through medium solid liquid, solid के मीडियम में रहता है कोई प्लास्टिक, वो जब हीट दिया जाता है तो लिक्विड में कन्वर्ट होके एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक चला जाता है। And it may be also transfer through surrounding air. देखिए ये एयर, जैसे कि कहीं पे आप लोग हवा चल रहा है और वहाँ पे नीचे से जब आप लोग हीट दे रहे हैं तो मान लीजिए उसको बहना चाहिए इधर, लेकिन यहाँ से एयर का हवा चल रहा है तो ये इधर नहीं बहते हुए इधर ही बहेगा। कहीं वैसे जगह जैसे एयर में रखे हैं तो उसे सराउंडिंग के एयर के हिसाब से वो उस साइड में वो मूव करेगा, उसी साइड में ये बहेगा, ठीक। तो ये तो हो गया हम लोगों का हीट ट्रांसफ़र। ये तो इतना हीट ट्रांसफ़र के बारे में हो गया। अब अब इसका एप्लीकेशन थोड़ा सा देख लेते हैं, एकदम सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोग को चलना है। अब देखिए एप्लीकेशन, एप्लीकेशन जो है यहाँ पे, एप्लीकेशन तो आता है पाँच नंबर में, लेकिन दो नंबर में इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनता है। और आप लोगों का अगर सेशनल एग्जाम होता होगा तो सेशनल एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछेंगे, इवापोरेशन, डिस्टिलेशन, ड्राइंग, स्टरलाइजेशन, ये इतना आप लोग जरूर तैयार कर लेना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग सेशनल एग्जाम में भी देखना, बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन आप लोग के टीचर उठाएंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इवापोरेशन डिफाइन करने के लिए आ जाएगा, डिस्टिलेशन डिफाइन करने के लिए आ जाएगा, ड्राइंग आ जाएगा, स्टरलाइजेशन आ जाएगा। तो इवापोरेशन क्या होता है? It is a process in which liquid transfer into gas. इस प्रोसेस में लिक्विड ट्रांसफर होता है गैस में, और किसके माध्यम से? थ्रू हीट। हीट के माध्यम से लिक्विड ट्रांसफर होता है गैस में, इसको हम कहते हैं इवापोरेशन। अब इवापोरेशन का डिफिनीशन पूछ ले तो आप लोग हिंदी में समझे रहेंगे तो इंग्लिश में तुरंत बना के लिख देंगे। इवापोरेशन के प्रोसेस में लिक्विड ट्रांसफर होता है गैस में, और किसके माध्यम से? थ्रू हीट। हीट के माध्यम से ये ट्रांसफर होता है लिक्विड से गैस में, ठीक। अब डिस्टिलेशन क्या होता है? Distillation it is a process of separating component. इस प्रोसेस में कंपोनेंट को सेपरेट किया जाता है आप a mixture based on different boiling point, find way boil mixture through heat के माध्यम से, ठीक। ये हो गया हम लोगों का डिस्टिलेशन। अब ड्राइंग क्या है? ड्राइंग का मतलब होता है सुखाना। जैसे कोई कपड़ा है, अब कपड़े में से जब वाटर निकल जाएगा, कपड़े को हम धो रहे हैं, उसको साफ कर रहे हैं, तो उसमें वाटर रहेगा। अब जब वाटर उसमें से निकलेगा, उसको सुखाया जाएगा, तो वही होता है drying. Removal of water or another solvent by evaporation from a solid या सेमी सॉलिड, ठीक। ये तो हो गया ड्राइंग। ड्राइंग मिक्सिंग हम लोगों को यूनिट थ्री में पढ़ना है, तो आप लोगों का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक। स्टरलाइजेशन, अब स्टरलाइजेशन क्या होता है? स्टरलाइजेशन के बारे में बहुत अच्छी तरीके से आप लोगों को बता दिया हूँ। स्टरलाइजेशन क्या होता है, स्ट्रेनिंग क्या होता है, ये सब मैं अभी पीछे ही बताया हूँ। यूनिट फर्स्ट में किसमें, किस सब्जेक्ट में बताया हूँ? स्टरलाइजेशन के बारे में हम लोग पढ़े हैं माइक्रोबायोलॉजी के यूनिट सेकेंड में। अगर आप लोगों को याद होगा तो ज़रूर याद होगा। स्टरलाइजेशन वो प्रोसेस होता है जिसमें हम बैक्टीरिया को रिमूव करते हैं और उसको किल कर देते हैं। और स्ट्रेनिंग क्या होता है? स्ट्रेनिंग में उसको हम लोग रिमूव करके और उसको देखते हैं हम लोग माइक्रोस्कोप की हेल्प से कि वो किस कैटेगरी का है और उससे हम लोग को क्या डिजीज होता है, उससे क्या-क्या रोग होते हैं, उसके बारे में वहाँ पे डिस्कस किया जाता है स्ट्रेनिंग में। लेकिन स्टरलाइजेशन के प्रोसेस में हम बैक्टीरिया को रिमूव करते हैं और उसे किल कर देते हैं, वही होता है प्रोसेस हम लोगों का sterilization by using heat, heat के द्वारा, ठीक। अब देखिए ये तो हम लोग का खत्म हो गया ऑब्जेक्टिव एंड इट्स एप्लीकेशन। अब हम लोग देखने जा रहे हैं दूसरा heat transfer and mechanism, heat transfer mechanism. तो चलिए ये तो खत्म हो गया, अब इसको देख लेते हैं।
तो चलिए इसको भी देख लेते हैं। Heat transfer mechanism, how heat transfer it involve into three process. देखिए ये तीन प्रोसेस है इसमें, Conduction, कन्वेंशन एंड Radiation, तीन है। और तीनों में से हर बार एग्जामिनेशन में एक ना एक उठा के पूछ लेता है। आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर एक बार जाके जरूर देख लेना, इसमें से एक ना एक जरूर उठाता है हर बार एग्जामिनेशन में, ठीक। और ये तीनों हीट ट्रांसफर मैकेनिज्म सात नंबर में उठाता है। तीनों इजी इजी लैंग्वेज में साठ तरीके से लिख के तीनों एक एक हेडिंग बना के लिखेंगे तो पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा। अब किस तरीके से लिखना है उसको चलिए देख लेते हैं आप लोग। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे Conduction. तो चलिए Conduction क्या है उसको देख लेते हैं। Conduction in this heat transfer in a solid in series. Heat transfer के द्वारा सॉलिड इन सीरीज में देखिए हीट जब यहाँ पे दिया जाता है, हीट आता है तो ये धीरे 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 करके उड़ जाता है, ठीक। वही यहाँ पे कह रहा है conduction in the heat transfer in a solid in series in this particle are directly connect with each other and heat transfer through one by one. एक के द्वारा एक यहाँ पे one by one heat transfer हो रहा है और ये निकल जाएगा धीरे धीरे बाहर। In this particles must be stationary and heat transfer temperature gradient difference temperature, ठीक। Heat transfer from high temperature to high temperature से लो टेम्परेचर में दिया जाता है। अब दूसरा ये तो Conduction हम लोगों का हो गया। अब दूसरा देखते हैं कन्वेक्शन। कन्वेक्शन का मतलब क्या होता है कि हीट यहाँ से दिया जा रहा है और यहाँ पर इसका मतलब देखिए, इसका मतलब आप लोग समझिए, जैसे कि आप लोग घर पे पानी उनी कभी गर्म किया होगा, तब यहाँ पे जब कोई कंटेनर में हीट कर रहे हैं और ऊपर से कोई कवर रख देते हैं, आप लोग थाली रख देते हैं या फिर कोई बड़ा सा प्लेट टाइप में ऊपर से रख देते हैं, तो जब यहाँ पे पानी आप लोग रखे हुए हैं, अब ये उबलता है तो धीरे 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 करके ये वेपर्स में कन्वर्ट होके ये धीरे धीरे जाके ऊपर यहाँ पे जो कवर लगाए रहेंगे इसमें लगेगा। और देखिए यहाँ पे धीरे धीरे जो ये बनेगा ये वेपर्स फिर से ये लिक्विड में कन्वर्ट होके देखते होंगे चूता रहता होगा, ठीक। अगर आप लोगों ने हीट किया होगा तो आप लोगों को मालूम होगा हीट जब देते हैं तो ये वाटर जो है धीरे धीरे वेपर्स में कन्वर्ट होके उड़ने लगते हैं। जब ये उड़ने लगेंगे तो कंटेनर जो ऊपर से लगा हुआ है, ऊपर से जो कवर लगा हुआ है, उसमें जा कर के लड़ेगा। जब ऊपर जाके लड़ेगा ये तो फिर धीरे धीरे ये लिक्विड में कन्वर्ट होगा। लिक्विड में कन्वर्ट होके देखिए फिर से यहाँ पे नीचे आ जा रहा है, ठीक। यही प्रोसेस है हम लोगों का कन्वेक्शन का, हीट दे रहे हैं वो है Radiation, ठीक। अभी Radiation के बारे में आगे हम लोग देखेंगे। It is a transfer of heat through the movement of liquid in which initial position particle absorb heat then displace with final position particle, ठीक। Radiation In which heat direct transfer without medium use surrounding air. ठीक, ये जो है Radiation में बिना किसी मीडियम से, अब देखिए को यहाँ पे जो है कन्वेक्शन, कन्वेक्शन में हीट के द्वारा ये उड़ता है। अब Radiation मीन्स क्या हो गया, Radiation मीन्स हो गया किरणें। अब किरणें मीन्स क्या हो गया, जो सन की किरणें होती हैं वो पड़ते हैं। जैसे देखते हैं कहीं पे बारिश हो गया है और यहाँ पे नदी टाइप में किसी सड़क पर पानी भर जाता है। अब वो पानी भर गया है, आप लोग ऐसे नहीं समझेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे ऐसे आप लोगों को समझा दे रहा हूँ। मान लीजिए ये रास्ता है, ठीक, ये रास्ता है। अब रास्ते में है ये थोड़ा सा गड्ढा टाइप में है यहाँ पे बीच में। अब यहाँ पे बारिश इतना ज़्यादा हो गया कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी भर गया है, ठीक। अब यहाँ पे पानी भर गए हैं, अब ये पानी सूखता कैसे है, तो जब बहुत तेज़ धूप होता है, धूप जब होता है तब ये धूप की किरणें यहाँ पे पड़ेंगी और धीरे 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 करके उड़ जाएगा और देखते हैं धीरे धीरे करके ये वाटर सूख जाता है। तो अब क्या हम लोग जाके वहाँ पे हीट देते हैं कि हम लोग यहाँ पे आग जलाएंगे, आग जला के इसके धीरे धीरे सड़क पर वहाँ पे पानी को उड़ाएंगे, ऐसा नहीं करते हैं। ये किसके द्वारा उड़ता है सड़क का पानी? ये जो यहाँ पे हम लोगों के सन की किरणें होती हैं, जब बहुत तेज़ धूप होता है उसी के द्वारा जब देखिए धूप नहीं होता है, बारिश लगातार होते रहता है, तो सड़क का पानी एक भी कहीं पे उड़ता है, जहाँ पे जैसा बना रहता है वैसे ही बना रहता है, और कहीं पे गड्ढा रहता है साइड में तो धीरे धीरे यहाँ से बह के यहाँ पे आके भर जाएगा, लेकिन ये उड़ेगा नहीं। जब सन की किरणें तेज पड़ती हैं तब ये वाटर धीरे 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 करके उड़ती हैं। यही प्रोसेस है हम लोगों का Radiation. और Radiation मीन्स होता है सन की किरणें। ट्रिक बना के पढ़ेंगे तभी आप लोगों की तैयारी होगी, ठीक। In which heat transfer without medium use surrounding air, electromagnetic valve, example sun heat to water for vapour vaporisation. ठीक, यही मैं प्रोसेस बताया हूँ। वाटर जो है सन के द्वारा ये वेपर में कन्वर्ट होता है, यही प्रोसेस हम लोगों का Radiation का और कन्वेक्शन का प्रोसेस। I hope सभी लोग की हमारी बातें को समझ पा रहे होंगे कि हम कहना क्या चाहते हैं। यहाँ पे जो है कन्वेक्शन में हम लोग हीट जो देते हैं, हम लोग घर पे जो कोई बर्तन में इसको पानी को उबालते हैं और ये धीरे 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 कल के कबर पे जाके ये उबलता हुआ जाता है। जैसे आप लोग कभी चावल बनाए होंगे तो देखते होंगे ये जो रखा होता है धीरे धीरे उठने लगता है, तो वही प्रोसेस होता है। किसी के द्वारा हम हीट खुद से देते हैं और वेपर में कन्वर्ट होता है, बॉइलिंग होता है, वो होता है कन्वेंशन। और बिना किसी हीट के द्वारा जो होता है वेपराइजेशन में कन्वर्ट होकर वाटर उड़ जाता है, उसे हम लोग कहते हैं Radiation. तो I hope सभी लोगों को हीट ट्रांसफ़र का मैकेनिज्म एकदम अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों ये सात नंबर का क्वेश्चन बनता है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसको बहुत ही अच्छी तरीके से और बहुत थोड़ा सा टाइम भी ले लिया हूँ कि आप लोगों को एकदम अच्छे तरीके से समझ में आ जाए हीट Transfer mechanism होता क्या है। Conduction में होता क्या है, वन बाय वन ये उड़ता रहता है, ये हीट देते हैं, धीरे धीरे करके उड़ता है। और कन्वेक्शन में किसी के द्वारा हीट दिया जाता है, हम लोग घर पे कोई चीज़ के द्वारा हीट देते हैं और धीरे धीरे वो बॉयल होके वेपर में कन्वर्ट होने लगता है, वो होता है कन्वेक्शन। और Radiation होता है वो जैसे कि सड़क पर कोई गड्ढा है, पानी भर गया है और सन के द्वारा वहाँ पे हीट पड़ रहा है और वेपर में कन्वर्ट होके वो उड़ जा रहा है वाटर, उसको हम लोग कहते हैं Radiation. यही तीनों प्रोसेस है हीट ट्रांसफ़र mechanism का। तो I hope सभी लोगों को ये दो टॉपिक पूरा अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। ऑब्जेक्टिव हीट ट्रांसफ़र का definition, objective and application, heat transfer mechanism. अब फॉरएवर लॉ देख लेते हैं, फॉरएवर लॉ में क्या है। देखिए फॉरएवर लॉ इंपॉर्टेंट है सात नंबर के लिए, सात नंबर में या फिर दो नंबर में थोड़ा सा पूछेगा तो थोड़ा सा जरूर बता देना, ठीक। तो फॉरएवर लॉ क्या है, it's it's state that the rate of heat transfer is directly proportional to the area, normal to the direction of heat flow and temperature gradient and inversely proportional to the without fall from which heat transfer. Heat transfer होता है ये फॉरएवर लॉ का यहाँ पे स्ट्रक्चर आप लोग जरूर बना लेना। टेम्परेचर ग्रेडियंट इसमें है, it is a difference of temperature from one place to another place. ACC law Q proportional A, Q proportional D T. देखिए यहाँ पे सब दिया गया है। इसका मेन इक्वेशन जो है वो है Q equal to K A into D T by D X, ठीक। इसका जहाँ पर Q क्या है, rate of change heat transfer, A क्या है, एरिया ऑफ वॉल है, डी टी क्या है, change in temperature, D X है थिकनेस ऑफ वॉल, के है कांस्टेंट, ठीक। Negative sign indicate the drop in the temperature from high temperature to low temperature, ठीक। ये इतना है फॉरएवर लॉ। फॉरएवर लॉ अगर आप लोगों को समझ में ना आए, ये आप लोग सभी लोग पहले लिख लेना, अगर समझ ना आए तो इसको मैं बोर्ड पे बहुत ही अच्छी तरीके से समझा दूंगा, ठीक। ये तो हम लोगों ने इतना अभी देख लिया है, हीट ट्रांसफ़र का ये देख लिया, ये देख लिया और ये देख लिया। इसके बाद जो हम लोग देखने जा रहे हैं, अगर आप लोगों का कॉन्सेप्ट हीट ट्रांसफ़र mechanism का क्लियर हो गया होगा तो चौथा जो है heat transfer by conduction, convection and radiation. अगर आप लोग का ये तीनों, ये हीट ट्रांसफ़र में हम लोग पढ़े हैं ना, conduction, कन्वेक्शन एंड Radiation, तो अगर आप लोग को ये मैकेनिज्म तैयार हो गया होगा तो इसका मतलब आप लोग का ये भी चैप्टर तैयार हो गया। इसमें का heat transfer by conduction, convection, radiation किसके द्वारा ये कैसे कैसे ट्रांसफ़र होता है हीट के द्वारा, वही आप लोग को यहाँ पे पढ़ना है, जो कि आप लोगों ने यहाँ पे पढ़ा है मैकेनिज्म में। तो चलिए अब ये भी देख लेते हैं हीट ट्रांसफ़र mechanism जो देखे हैं, इसको यहाँ पे पूरा डिटेल में देखना है, Conduction, कन्वेक्शन, Radiation. तो चलिए देखते हैं इसको भी।
अब देखिए हम लोग का हेडिंग डालेंगे heat transfer by conduction, convection and radiation. तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे Conduction. Conduction में हम लोग पढ़े हैं कि ये ट्रांसफर होता है एक से बी में, दूसरे में वन बाय वन धीरे धीरे ये ट्रांसफर होता है, ठीक। तो इसको कैसे लिखेंगे, transfer of heat through a solid material, it may be through fluid but fluid should be in stationary. देखिए यहाँ पे अगर आप लोग वीडियो के लेक्चर के माध्यम से ही अगर आप लोग यहीं पे नोट्स बनाते हुए चलते हैं तो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट पीडीएफ का वेट करते हैं कि पीडीएफ मिले निकलवा लें, लेकिन अगर आप लोग हमारे लेक्चर को अटेंड कर रहे हैं और साथ में एक पॉइंट एक एक पॉइंट लिखते हुए चल रहे हैं तो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं कि पहले समझिए और फिर तुरंत ही लेक्चर में क्या मैं बोल रहा हूँ, क्या मैं पढ़ रहा हूँ, उसको देखते हुए समझते हुए चलेंगे लिखते हुए, तो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट यहीं पे क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो Conduction तो हम लोग पढ़े हैं, वही यहाँ पे लिखना है transfer of heat through a solid material, it may be through fluid but fluid should be stationary. It also depend upon the transfer gradient because heat transfer of high temperature to low temperature, high temperature से लो टेम्परेचर में ट्रांसफर होता है ए से बी में, ठीक। अब देखिए now we when we provide heat at one end substance then particles then end very vibrate vigorously and then they collide with neighboring particles and transfer their energy, and this process should be continuous until last end particle should absorb heat, ठीक। स्ट्रक्चर यहाँ पे बना हुआ है, देखिए धीरे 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 करके ये वन बाय वन करके ट्रांसफर होता है, यही है ये। इसका आप लोग लिख लेना rate temperature, driving force upon resistance. ये कभी-कभी रेट ट्रांसफर इक्वल टू पूछ लेता है, which responsible for heat transfer, और रेसिस्टेंस है which resistance some heat in heat transfer. ये तो प्रोसेस हो गया हम लोगों का Conduction का। अब कन्वेक्शन में हम लोग को देखना है एंड Radiation। कन्वेक्शन Radiation का आप लोग को कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि जो हम लोग हीट देते हैं और वो कन्वर्ट होता है वेपर में, वेपर में कन्वर्ट होके उड़ता है। चलिए उसको देख लेते हैं, फिर दोबारा समझते हैं, ऐसे बताने से नहीं समझ पाएंगे। तो हेडिंग डालिए कन्वेक्शन। तो सेकेंड हेडिंग है हम लोग का कन्वेक्शन। तो इसमें क्या होता है, it is a mode of heat transfer which occurs mostly liquid and gas. In this method heat transfer take place with the actual motion of the matter from one place within the body to the other. इसमें क्या हो रहा है, देखिए इसमें हम लोग किसी के द्वारा, देखिए यहाँ पे कैंडल के द्वारा हीट दे रहे हैं हम लोग, गैस पे, गैस यहाँ पे हम लोगों का होता है, गैस के द्वारा। पहले तो ज़माना था जहाँ पे सब लोग बड़े-बड़े चूल्हे को लगाते थे और बड़ा-बड़ा चूल्हा रहता था, वहाँ पे कोयला डाल के और बड़े-बड़े बर्तन में हम लोग करते थे और उसमें हम लोग हीट करते थे।
वहाँ पे पानी होने को। लेकिन अब तो हम लोग गैस पे ही अपने पानी को हीट करते हैं और ठंडी के मौसम में हम लोग पानी को जब गर्म करके नहाते वहाते हैं तो वही प्रोसेस करते हैं जब पानी उबलने लगता है। अब ऊपर हम लोग कोई उस पर रख देते हैं कवर, तो कवर को जब हम लोग हटाते हैं, जब बॉइलिंग होने लगता है और जब कवर को हम लोग हटाते हैं तो देखते हैं इतना पानी चूहने लगता है यहाँ पे। तो वही होता है हम लोग का प्रोसेस Conduction का। जब वो ऊपर जाएगा और ये धीरे धीरे वेपर जो होगा कोल्ड होगा, गर्म होके ये वेपर में कन-, कन्वर्ट होके उड़ने लगेगा। अब उड़ के जब जाके इस पर टकराएगा तब धीरे धीरे जब कोल्ड होगा तो नीचे आएगा, वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो धीरे धीरे वाटर में आएगा। ठीक, जब वाटर में कन्वर्ट होगा तो नीचे आएगा। तो यही प्रोसेस हम लोगों का होता है कन्वेक्शन का। ठीक, तो इसमें दो तीन पॉइंट और लिख लेना आप लोग। इसके बाद हम थोड़ा सा देख लेते हैं इसका और लास्ट जो है Radiation, तो वो भी देख लेते हैं। इसमें when we boil water we have seen bubbles, ठीक, बबल्स होने लगते हैं and current develop in water on careful observation. This is example of convection in which hot air hot water at bottom become lighter and moves upward, forcing the cold and denser water at the top to come down and thus heated up. तो ये प्रोसेस हम लोग का किसका, ये प्रोसेस है कन्वेक्शन का। तो सभी लोग इसको लिख लेना, अगर सात नंबर में पूछेगा पहले तो आप लोग हेडिंग डालेंगे कन्वेक्शन होता क्या है, कन्वेक्शन के बारे में लिख लेना। ठीक, उसके बाद पूरा का पूरा प्रोसेस बना के लिख लेना। वैसे ये दो नंबर में बहुत ज़्यादा पूछता है, तो दो नंबर में पूछेगा तो जो मैं मैकेनिज्म में बताया हूँ साठ साठ करके, तो मैकेनिज्म वाला ही लिखना। मैं मैकेनिज्म में देखिए यहाँ पे बताया हूँ, मैकेनिज्म इसका कहाँ गया है, मैकेनिज्म इसका यहाँ पे है, मैकेनिज्म इसका यहाँ पे है। यहाँ पे Conduction, कन्वेक्शन, Radiation सब बताया हूँ, वही आप लोग मैकेनिज्म में लिख लेना अगर दो नंबर में पूछेगा। और अगर सात नंबर में पूछेगा तो पूरा का पूरा अच्छे तरीके से आप लोगों को लिखना है। ठीक, एकदम एग्जाम के बेस पे ही हम लोग को तैयारी करना है, जिससे कि एक नंबर ना कटे, सात नंबर का रहे तो ऐसा हेडिंग डाल के बना के लिखिए जिसमें से सात नंबर से कुछ नहीं तो पाँच से छः नंबर तो कोई काट नहीं सकता है। इस तरीके से लिखना है आप लोगों को एग्जामिनेशन में। जैसा प्रिपरेशन सेकेंड सेमेस्टर में एमसीक्यू का आप लोग किए हैं हमारे चैनल के द्वारा, वैसे ही आप लोग थर्ड सेमेस्टर का थ्योरी का भी प्रिपरेशन करिए। तो थर्ड हेडिंग डालेंगे Radiation. अब Radiation क्या है, Radiation तो थ्योरी आप लोग लिखेंगे, लेकिन जो मैं इतनी टाइम से बता रहा था उसको यहाँ पे स्ट्रक्चर के बेस पे बनाया हूँ। देखिए यहाँ पे मान लीजिए कोई तालाब है, अब तालाब में पानी भरा हुआ है, अब वहाँ पे थोड़ी हम जाएंगे हीट देने, वो कुछ किसके द्वारा ये उड़ता है, ये सन के Radiation के द्वारा ये धीरे धीरे वेपर्स में कन्वर्ट होके धीरे धीरे कन के पानी उड़ जाता है। और देखते हैं सब लोग कहते हैं देखिए तालाब एकदम सूख गया है, गर्मी के मौसम में तालाब सब जगह पर सूख गए हैं। अब कैसे सूखता है, गर्मी के मौसम में सभी लोग बाहर नहीं निकल पाते हैं, इतना तेज धूप होता है, धूप इतना तेज होता है कि कोई बाहर नहीं निकल पाता है। अब जब धूप इतना तेज होगा तो ये वाटर धीरे धीरे वेपर्स में कन्वर्ट होते हैं और धीरे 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 करके सब के सब वाटर उड़ जाते हैं वेपर्स में कन्वर्ट होके। अब ये प्रोसेस है हम लोगों का Radiation का। अब इसमें क्या लिखेंगे, it is another from heat transfer, it does not require any medium and it can be used for transfer of heat in the vacuum as well. This method use electromagnetic waves which transfer heat from one place to another place. The heat and light from the sun in our solar system reach planet using radiation only. Example, in winter, winter when we sit near a fire, we feel warm without touching, where this is possible by radiation. Radiation is a most potent. ठीक, ये Radiation का स्ट्रक्चर बना लेंगे तो आप लोग उसके बारे में खुद ही लिख लेंगे, इसमें समझाने की कोई आवश्यकता होगा ही नहीं। तो I hope सभी लोगों को ये इतना समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम लोग देखने जा रहे हैं heat interchange and exerchange. Heat transfer का जो हम लोग का चैप्टर है, इसमें अभी तक हम लोगों ने पढ़ लिया objective and application, heat transfer mechanism, forever law, heat transfer by conduction, convection and radiation. अब लास्ट हम लोगों का बचा है heat interchange and heat exerchange. तो ये भी आज हम लोग ख़त्म कर देंगे, जिससे हीट ट्रांसफ़र पूरा का पूरा आज के लेक्चर में ही ख़त्म हो जाए। तो चलिए इसको भी इजी लैंग्वेज में ख़त्म कर देते हैं। हीट इंटरचेंज एंड एक्सचेंज। तो हीट इंटरचेंज में क्या है, these are those device which are used for transforming of heat transfer one liquid to another liquid. ठीक, इसमें जो है लिक्विड एक लिक्विड से दूसरे में चेंज होता है। Heat from one liquid to another liquid or from one gas to another gas through any medium metal wall. ठीक, ये कोल्ड वाटर से हॉट वाटर में या फिर हॉट वाटर से कोल्ड वाटर में ये चेंजिंग होता रहता है। देखिए यहाँ पे स्ट्रक्चर के बेस पे पूरा बताया गया है। ये तो हो गया हम लोगों का हीट इंटरचेंज, लेकिन हीट इंटरचेंज थोड़ा सा शॉर्ट है, लेकिन हीट एक्सचेंज में थोड़ा सा हम लोग को ज़्यादा पढ़ना है। अब हीट एक्सचेंज जो है ये तो दो नंबर में उठाता है क्वेश्चन, अगर दो नंबर में उठाएगा तो पूछ लेगा हीट इंटरचेंज एंड एक्सचेंज के बारे में लिखने के लिए। तो आप लोग को थोड़ा सा यहाँ पे बता दे रहा हूँ, हीट इंटरचेंज में यहाँ से लेके यहाँ तक बस लिख लेना और कुछ बनाने की आवश्यकता नहीं, स्ट्रक्चर बनाना होगा तो ये बना लेना। और हीट एक्सचेंज में यहाँ से लेके यहाँ तक या फिर ये भी लाइन लिख लेना, बस दो वर्ड यहाँ पे लिख के ये स्ट्रक्चर बना देना। ठीक, इतना लिखना है दो नंबर में अगर पूछेगा, ज़्यादा थ्योरी लिखने की आवश्यकता नहीं है दो नंबर में, दो दो लाइन लिखिए, हेडिंग बना बना के पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा। हीट एक्सचेंज क्या है, these are those device which are used for transforming of heat between two or more fluid, those are used in both cooling heating process. ठीक, हीटिंग प्रोसेस के द्वारा होता है। लिक्विड कोल्ड हॉट स्टीम यहाँ पे लगा हुआ है, लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत होता है कि हीट एक्सचेंज टाइप्स इसमें होते हैं कुछ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं दो नंबर में या फिर सात नंबर में। तो चलिए इसके टाइप्स देख लेते हैं। टाइप्स ऑफ एक्सचेंजर, ठीक, टाइप्स ऑफ हीट एक्सचेंजर। तो बेसिकली तीन होते हैं इसमें, एक होता है पैरेलल फ्लो या फिर काउंटर फ्लो, ठीक, parallel flow and counter flow and cross flow, तीन होता है इसमें। तो चलिए पैरेलल फ्लो क्या होता है? पैरेलल फ्लो होता है वो होता है, देखिए यहाँ पे यहाँ से आएगा और यहाँ से फ्लो करते करते यहाँ से आउटलेट से निकल जाएगा। In which hot steam and hot liquid direction is same is called parallel. एकदम सेम जाएगा, यहाँ से पैरेलल लाइन में ये फ्लो करेगा और यहाँ से निकल जाएगा। ये हम लोग का होता है पैरेलल फ्लो। ठीक, काउंटर फ्लो क्या होता है? काउंटर फ्लो देखिए यहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा ऐसे, फिर बीच में हॉट एयर स्टीम लगा हुआ है, धीरे धीरे करके यहाँ से इनलेट है और ये आएगा, फिर यहाँ से होते हुए अंदर हॉट स्टीम के द्वारा आउटलेट से निकल जाएगा। ये हो गया काउंटर फ्लो। अब इसमें लिख सकते हैं in direction of flow of heat steam, hot steam and cold liquid opposite, then it is called as counter flow. और पैरेलल फ्लो का भी डिफिनेशन लिखा गया है, counter flow, parallel flow and cross flow, तीनों का डिफिनेशन दो लाइन दो नंबर में पूछ लेता है। तो ये तीनों का डिफिनेशन अगर दो नंबर में पूछ ले तो ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं है, बस दो नंबर में अगर पूछे तो ये दो लाइन लिख देना, दो लाइन यहाँ पे लिखा गया है इसको लिख देना counter flow and cross flow. Cross flow देख रहे हैं कैसे है, इन कोल्ड आउटलेट इनलेट, ठीक, धीरे धीरे करके यहाँ से इन होगा, हॉट एयर स्ट्रीम यहाँ पे लगा हुआ है, धीरे धीरे करके निकलेगा, यही होता है। अब इसके द्वारा कैसे लिखेंगे इसके बारे में, in which direction of flow of liquid are perpendicularly cross to flow of hot steam, ठीक, ये हो गया हम लोग का क्रॉस फ्लो। अब एक्सचेंजर का एग्जाम्पल थोड़ा सा देख लेते हैं। एग्जाम्पल जो है वो है कंसंट्रिक ट्यूब, कंसंट्रिक ट्यूब है और एक और है जो कि दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सात नंबर में। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं एक्सचेंजर का एग्जाम्पल। एक्सचेंजर का एग्जाम्पल कंसेंट्रिक ट्यूब या फिर इसको बोलते हैं डबल पाइप हीट एक्सचेंजर। दोनों में से कोई नाम पूछ ले तो आप लोग तुरंत एक चीज़ को ही लिखेंगे। इसमें देखिए क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है सभी लोग ध्यान से देखिए। यहाँ से आ रहा है हॉट स्टीम, धीरे धीरे करके यहाँ पे आएगा, यहाँ से भी आता रहेगा, ठीक, इसमें से यहाँ पे आएगा और कुछ यहाँ पे आएंगे, लेकिन यहाँ से निकल के आएगा, फिर यहाँ पे, फिर आएगा आउटलेट, ठीक, यही यहाँ पे लिखा गया है। It consist of two pipe in which one pipe is fit inside the other pipe. Inside अंदर से ही ये घूमते हुए यहाँ पे लगा हुआ है देखिए कवर। अब ये यहाँ पे आएंगे धीरे धीरे धीरे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ से आएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे आके यहाँ से आउटलेट के द्वारा ये लिक्विड बाहर निकल जाएंगे। इसको हम बोलेंगे कंसेंट्रिक ट्यूब एंड या फिर डबल पाइप हीट एक्सचेंजर। ठीक, इसके बारे में दो तीन लाइन और लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। In this exchanger hot steam fluid pass in inside tube and then that fluid which we want to hot pass into outside pipe and after heating hot liquid pass out from outlet. Double pipe heat exchanger are simple and easy used, so this is used mostly industries. This is also cheap for both design maintain. तो ये तो हम लोग का हो गया डबल पाइप हीट एक्सचेंजर। लेकिन आप देखिए इस यूनिट का, इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उसको भी लास्ट एग्जाम्पल उसको भी देख के समझ लेते हैं। सेल एंड ट्यूब एक्सचेंजर। ठीक, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे इवापोरेशन नेक्स्ट लेक्चर में। ठीक, क्योंकि लेक्चर बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और आधे घंटे का लेक्चर हो या फिर चालीस मिनट का लेक्चर हो, अगर आप लोग इतना पढ़ के अटेंड करके लिख ले रहे हैं, समझ ले रहे हैं तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। एक लेक्चर में एक यूनिट खत्म हो गया है, बहुत अच्छी बात है, इतना बहुत है आप लोगों के लिए। Shell and tube exchanger. Shell and tube exchanger consist of a series of tubes which contain fluid that must either heat heat cooled. Shell and tube exchanger consist of series of tube which contain fluid must either heat or cooled. A second fluid runs over the tube are being heated cooled so that can either provide the heat absorb heat required. ठीक, यहाँ पे देखिए कैसे हो रहा है, यहाँ पे इनलेट के द्वारा इन हो रहा है, धीरे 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 यहाँ पे ये हॉट एयर स्ट्रीम चलता हुआ रहेगा। ठीक, और यहाँ से आते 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 ये देखिए यहाँ पे इनलेट हॉट स्ट्रीम जाएगा, यहाँ से इन होंगे और यहाँ पे हॉट स्ट्रीम हो रहा है। ठीक, यहाँ पे देखिए कोल्ड फ्लूइड इन हो रहे हैं और यहाँ पे हॉट निकल रहे हैं, यहाँ पे हॉट जा रहा है, यहाँ पे हॉट स्ट्रीम हो रहे हैं। अब यही इसके बारे में दो तीन लाइन और आप लोगों को लिखना है। स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, स्ट्रक्चर सभी लोग अच्छे तरीके से बना लेना, समझ में ना आए तो ज़रूर बताना, इसको बोर्ड पे समझा दूंगा। A set of tube is called tube bundles. ठीक, a set of tube is called tube bundles. Vaporous hold take position prevent sagging. So firstly hot steam is passed from inlet and it out by passing tube bundles. Baffles it create turbulent flow of heat which prevent resistance or decrease resistance in heat transfer. ठीक, तो आज के लेक्चर में देखिए हम लोगों ने इतना पढ़ के पूरा का पूरा जो जो पढ़े हैं।
आज के लेक्चर में फॉरएवर लॉ एप्लीकेशन तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका दो नंबर में आएगा, इसको दो नंबर में ना हो तो कहीं डायरी वायरी बनाए होंगे तो उसको कहीं पे अच्छे तरीके से, कुछ नहीं तो मेरा बात मानिए इतना कहीं पे आप लोग अलग लिख लीजिए, ये ज़रूर ज़रूर दो नंबर आप लोग लिख लीजिए, दो नंबर हंड्रेड परसेंट इसमें से मिल जाएगा एग्जामिनेशन में, ठीक। तो हीट ट्रांसफ़र आज के लेक्चर में हम लोगों का पूरा का पूरा खत्म हो गया है। दूसरा इवापोरेशन और तीसरा डिस्टिलेशन। तो इवापोरेशन और डिस्टिलेशन का लेक्चर बहुत जल्द आएगा। तो आज का लेक्चर अगर आप लोगों को समझ में आ गया होगा अच्छी तरीके से तो कुछ नहीं कर रहा हूँ, वीडियो को एक लाइक कर देना और अपने सभी दोस्तों के पास एक बार शेयर कर देना, जिससे वो भी इजी और सूटेबल नोट्स बना लें। किसी को कोई भी दिक्कत लेक्चर में आया हो या फिर कोई भी कंफ्यूजन हुआ हो तो तुरंत बताना कमेंट बॉक्स में, जिससे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने से पहले इसको आप लोगों को समझा दूं और समझाने के बाद दूसरा जो स्टार्ट करने वाला रहूँगा उसको स्टार्ट करूँगा। तो जाने से पहले वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे हमारी नई नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप लोगों को होम पेज पे मिलता रहे, कहीं पे और खोजने की ज़रूरत ही ना पड़े। जो शेड्यूल लगेगा तुरंत आप लोगों को होम पेज पे ही मिल जाएगा। तो चलिए, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.